गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोग बेटा देख पा रहे हैं स्क्रीन पे कि अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं class 10th के नवाए उर्दू के आपकी Ghazal की tashreeh और nazm का जो मरकज़ी ख़याल है उसको, ठीक है। क्योंकि बेटा आपकी Ghazal की tashreeh पूछी जाती है और nazm के मरकज़ी ख़याल पूछे जाते हैं, ठीक है। तो जल्दी जल्दी हम लोग इसे पढ़ेंगे। इसके बाद एक वीडियो मैं आपके लिए और शेयर कर दूंगी जिसमें मैं आपको इम्पॉर्टेंट अदीब और शायर के बारे में बताऊंगी, ठीक है। इस तरह से ऑलमोस्ट आपका सिलेबस कवर हो जाएगा। अगर आप इतना पढ़ लेते हैं तो मोर देन सफिशेंट होगा आपके लिए। दो वीडियो मैंने पहले अपलोड कर दिए, part 1 part 2 करके, उसमें आपके सारे क्वेश्चन आंसर्स वगैरह मैंने डिटेल से एक्सप्लेन कर दिए। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स दोनों में है, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग इसे पढ़ना शुरू करते हैं। देखिए बेटा, पहली आपकी जो nazm है वो अकबर इलाहाबादी की है, जलवा, अ, जलवाए दरबार दिल्ली, है ना। तो इस nazm का मरकज़ी ख़याल देखते हैं। तो देखिए ये nazm, देखिए मरकज़ी ख़याल का मतलब क्या होता है बेटा? मरकज़ी ख़याल का मतलब होता है कि पूरी nazm का जो निचोड़ है वो क्या है, ठीक है। तो देखिए यहाँ लिखते हैं कि ये nazm जो है दिसंबर में लिखी गई थी, ठीक है। यहाँ पे, अ, अंग्रेज़ थे एक लॉर्ड कर्जन, ठीक है, वो यहाँ हिंदुस्तान आ रहे थे, ठीक है। उनके welcome के लिए कह सकते हैं या उनके हम कह सकते हैं, अ, स्वागत के लिए ही कहेंगे बल्कि कि, अ, ना 1903 में दिल्ली के दरबार को सजाया गया था, ठीक है। इसी दरबार को अकबर ने भी देखा था और अकबर ने इसका क्या नाम रखा था, जलवाए दरबार दिल्ली, ठीक है। और इसमें उन्होंने बताया था कि देखिए अकबर जो थे वो अंग्रेज़ों की ही मुलाजमत कर रहे थे, ठीक है। तो हालांकि वो अपनी शायरी में अंग्रेज़ी तहज़ीब की और इन सब चीज़ों की, अ, मुखालफत भी करते थे, लेकिन कहीं ना कहीं वो अंग्रेज़ों के मुलाजिम थे और उनकी ख़ुद की वाइफ भी अंग्रेज़ ही थी, है ना। तो ये सारी चीज़ें थीं। हाँ, तो कहते हैं इस nazm में उन्होंने क्या करा है, दिल्ली के दरबार की सजावट का जिक्र किया है कि किस तरह से जंगल को क्या कर दिया है, कैंप लगाकर मंगल कर दिया है, यानी एक वीरान सी जगह को खूबसूरत बना दिया है, है ना, क्योंकि अंग्रेज़ों के आने के बाद ऑलमोस्ट दिल्ली वीरान ही हो गई थी। तो यहाँ लिखते हैं कि अंग्रेज़ों की शान और शौकत, ये सारी चीज़ें उन्होंने वहाँ दिखाई हैं, इन्हीं सब चीज़ों की तारीफ़ की गई है। इसको हम कहीं ना कहीं कसीदा भी कह सकते हैं, कहते हैं ना, बहरहाल इस nazm को हम कसीदा भी कह सकते हैं, क्योंकि इसमें क्या है, अंग्रेज़ों की तारीफ़ की गई है, अंग्रेज़ों ने कितने अच्छे से क्या चीज़ें बनाई हैं, कैसे डेकोरेशन की है, इन सब चीज़ों को, अ, लिखा है। जिसे यहाँ पे एनसीईआरटी लोग ये भी कह रहे हैं कि ये चापलूसी भी हो सकती है, ठीक है। खैर हमें इससे कोई बहस नहीं है। आपकी किताब के लास्ट में भी, अ, जब nazm आपकी पूरी हो जाती है तो वहाँ आपको दिया हुआ होता है मरकज़ी ख़याल, ठीक है। अगर आप वहाँ से पढ़ना चाहें तो वहाँ से भी पढ़ सकते हैं, बाकी मैं आपको पढ़ा रही हूँ, ठीक है। अब देखिए अगर हम बात करें नेक्स्ट जो आपकी nazm है ये है गर्मी और देहाती बाज़ार, ठीक है, जोश मलिहाबादी की है ये।
तो इस नज़म का भी मरकज़ी ख़याल बस यही है बेटा कि इसमें ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि इतनी गर्मी, इतनी चटेखर धूप है ना, लू चल रही है तेज़, उसके बावजूद मार्केट एज it is सजी हुई है, लोगों की भीड़ लगी हुई है, फ़रो ख़रीद फ़रोख्त दोनों चीज़ें चल रही हैं, है ना। मतलब ये कि इंसान हर हाल में अपनी ज़िम्मेदारियों को निभाता है, है ना। और थोड़ा सा मंज़र निगारी भी की गई है। जोश की ये खूबी है कि वो मंज़र निगारी बहुत अच्छी करते हैं, ठीक है। भाई अपना अपना ओपिनियन है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि वाकई जो जोश मलिहाबादी साहब जो हैं वो एक चीज़ को कई कई अल्फाजों के ज़रिए पेश करते हैं और ख़ासा तौर से वो जो मंज़र निगारी है ना फ़ितरत की, वो बहुत अच्छी करते हैं वो, ठीक है। तो यही चीज़ यहाँ आप अगर पढ़ना चाहें तो पढ़ भी सकते हैं कि इस नज़्म में देखिए लिखा है ना, देहाती बाज़ार की मंज़र कशी की गई है, ठीक। इसमें उन्होंने बताया है कि किस तरह से देहात है, है ना, कैसे गर्मी का मौसम है, बाज़ार लगा हुआ है, एक तरफ तो आग बरसा रही है कौन, सूरज की किरणें, ठीक, और दूसरी तरफ शोरगुल मचा पड़ा है, लोगों की भीड़ है, है ना, जानवर मवेशी ख़रीदे बेचे जा रहे हैं और बहुत सारी अशियाएँ हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो बेची ख़रीदी जा रही हैं, है ना, सब्जियाँ, फल, चॉकलेट्स, जो भी चीज़ें हैं ए टू जेड, क्योंकि बाज़ार है, बाज़ार में सब चीज़ें बेची ख़रीदी जाती हैं, उसी चीज़ को यहाँ इन्होंने दिखाने की कोशिश की है, ठीक है। चलिए आगे आ जाते हैं। अब यहाँ पे ये आपकी आखिरी नज़्म है जो आपके निसाब में शामिल है, ओ देश से आने वाले बता, ठीक है। इसमें क्या है कि एक ऐसा इंसान जो बेचारा वतन से दूर है और वतन जा भी नहीं पा रहा है, है ना, तो वो उस इंसान से बात कर रहा है जो अभी अभी हमारे वतन से आया है, है ना। तो उसमें वो बताने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई बताओ मुझे वहाँ का माहौल कैसा है, वहाँ के लोग कैसे हैं, है ना, अपने वतन में सब कुछ खैरियत है, सारी चीज़ें बढ़िया चल रही हैं, है ना। और फिर वो भी बेचारा क्योंकि अपने वतन से दूर है तो उसे अपनी वतन की याद आ रही है। तो इन्हीं सब चीज़ों को, इसी जज्बात को, इसी एहसासात को कि जब एक इंसान अपने वतन से दूर हो जाता है तो उसके ऊपर क्या गुज़रती है, है ना, चाहे वो पढ़ने के लिए गया हो, चाहे वो जॉब के लिए गया हो, या किसी और वजह से वो वहाँ से माइग्रेट हो गया है, अपनी अपने वतन से चला गया है, तो उसके ऊपर क्या गुज़र रही होती है, है ना, उस कैफियत को, उस जज्बात को उन्होंने पेश करने की कोशिश की है, ठीक है। तो ये तीन नज़में थीं जो आपके निसाब में शामिल थी, यह हमने तीनों को डिस्कस कर लिया है, ठीक। अब हम चलते हैं गज़लों की तरफ, ठीक है। पहले हम गज़लों को पढ़ेंगे, फिर रुबाई को देखेंगे।
देखिए बेटा, आपको पता है कि भाई पहली Ghazal जो है ये सौदा की है, ठीक है। और Ghazal का हर शेर अपने आप में मुकम्मल इकाई होता है। और ये चीज़ भी याद रखिए कि हमारी one-shot revision है, इसमें मैं आपको बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं दे पाऊँगी, तो हम सरसरी तौर पर पढ़ेंगे। बस ये है कि हाँ, आपके एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छे से आपकी तैयारी हो जाएगी, ठीक है। तो अगर हम पहला शेर देखें तो क्या लिखते हैं, बहार बेसर पे जाम और यार गुजरे हैं, नसीम तीर सी छाती के पार गुजरे हैं।
बहुत सिंपल सी बात है कि जब बाहर का मौसम होता है ना तो इंसान का जो दिल है वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है। मतलब उसे हर चीज़ ऐश और आराम की चाहिए होती है, ठीक है? जो पागल होता है उसके सर पर दीवानगी और ज़्यादा तारी हो जाती है, ठीक है? तो यहाँ पे देखिए आपको तशरीह भी देखने को मिल रही है, साथ में आप यहाँ से चाहें तशरीह भी पढ़ सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ क्योंकि आपका एग्ज़ाम है। तो शायर बस ये कहना चाहता है कि भाई बाहर का मौसम है और ना ही तो मेरा महबूब मेरे साथ है और ना ही मुझे शराब पीने को मिल रही है, ठीक है? इस सब चीज़ों की वजह से आ, मैं मेरी जो हालत है वो क्या है वो बहुत ख़राब हो चुकी है। मतलब जो चीज़ मैं चाह रहा हूँ वो मुझे नहीं मिल रही है है ना? तो इस वजह से एक हवा एक नसीम जो ठंडी हवा होती है जो दिल को मुसर्रत देती है सुकून देती है वो हवा कैसी मालूम पड़ रही है? एक तीर जैसे मालूम पड़ रही है ठीक है? इसी के साथ आपको यहाँ पे एक फैज़ का शेर भी दे दिया गया है इससे कोई राब्ता नहीं है छोड़ देते हैं इसे ठीक है? आगे आ जाइए। अगला शेर कहते हैं गुज़र मेरा तेरे कूचे में गो नहीं ना सही। यानी तेरे कूचे में, तेरी गली में, कूचा मतलब क्या हो गया? गली। तेरी गली में अगर मेरा गुजर नहीं हो रहा है तो ना सही। मतलब हम एक दूसरे को नहीं देख पा रहे इट्स ओके कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन मेरे ख्याल में तू लाख बार गुजरे है। यानी ऐसा नहीं है कि अगर मैं तेरी गली से नहीं गुजर रही या तू मेरी गली में नहीं आ रही है तो मेरे दिल में तेरे प्यार की कोई कमी हो जाएगी, ऐसा नहीं है है ना? मेरे दिल में, मेरे दिमाग में, मेरे ख्याल में तू लाख बार गुजर जाती है, यानी दिन में लाखों मर्तबा मेरे जहन में तेरा ख्याल आता है। ठीक है? आगे आ जाइए। इसी से रिलेटेड एक और शेर दिया गया है, ये आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगले शेर पे आ जाइए। कहे है आज तेरे दर पे इज़्तिराब नसीम कि इस जहाँ से कोई खाकसार गुजरे हैं, है ना? यानी इज़्तिराब मतलब होता है बेचैन, है ना? बेचैन नसीम, यानी सुबह की ठंडी हवा जो बेचैन है, वो आके तेरे कूचे में, तेरे दर पे आके कह रही है, दर मतलब दरवाजे पे, दहलीज पे आके कह रही है। क्या कह रही है? कि इस जहाँ से कोई खाकसार गुजरे है, यानी अपने आप को नीचा दिखाने के लिए इंसान खाकसार वर्ड यूज़ करता है है ना? तो कहते हैं कि शायद तेरे दरवाजे से आज कोई गुजरा है, कौन गुजरा है? मतलब आशिक गुजरा है, यानी शायर गुजरा है, ठीक है? तो मेरे आने की खबर तुझे कौन दे रहा है? नसीम दे रही है, बट क्या है कि तू सुनना ही नहीं चाहती, ठीक है? अगला शेर देखिए, यहाँ लिखा है, मैं वो नहीं कि कोई मुझसे मिलकर हो बदनाम, ना जाने क्या तेरे खातिर में यार गुजरे हैं, है ना? यानी मैं ऐसा इंसान नहीं हूँ कि जिससे मिलने पर तू बदनाम हो जाएगी या मैं तुझे बदनाम कर दूँगा, मेरा कोई ऐसा इंटेंशन नहीं है कि मैं तुझे बदनाम करूँ, है ना? तो पता नहीं क्यों तू मुझसे मिलने नहीं आती है, यानी तू मुझसे मिलने आ, मैं ऐसा इंसान नहीं हूँ जो तुझे बदनाम कर दूँगा, ठीक है? तो आपको पता है Ghazal का हर शेर अपने आप में मुकम्मल होता है, तो हर जगह कुछ ना कुछ नई बात हो रही है। उम्मीद करती हूँ आपको स्पीड सही लग रही होगी, अगर कम लग रही है या ज़्यादा लग रही है तो आप अपने हिसाब से यूट्यूब की सेटिंग से जाके उसे चेक कर लीजिएगा।
ठीक है, क्योंकि भाई ये one-shot revision है, मुझे जल्दी से पढ़ाना है, क्योंकि वीडियो वैसे भी देखिए इतनी लेंथी हो जाती है, फिर आप लोग बोर होने लगते हैं। ठीक है, अब मुझे सिलेबस भी कंप्लीट कराना है, आप लोग कह रहे हैं मैम तशरीह भी बताइए। ठीक है, तो देखिए यहाँ लिखते हैं, गुज़र मेरा तेरे कूचे से यूँ हुआ ए ज़ालिम कि जैसे रेत से पानी की धार गुजरे है। यानी रेत और पानी कभी आपस में मिल नहीं सकते, है ना। तो वही कह रहे कि मेर मैं तेरी गली से गुजरा तो इस तरह से गुजरा जैसे रेत के ऊपर से पानी गुजर जाए। रेत के ऊपर से अगर पानी गुजर जाता है ना तो रेत के ऊपर बिल्कुल भी कोई असर नहीं पड़ता। ठीक है, हाँ अगर बहुत तेज़ धार होगी तो वो अपने साथ रेत को बहा के ले जा सकता है, अदरवाइज़ रेत के ऊपर से कोई फ़र्क नहीं पड़ता रेत को कि अगर उसके ऊपर से पानी निकल जाए, ना तो वो उसमें घुलती है ना उसके साथ बहती है, क्योंकि रेत खुद अपने आप में बहुत भारी होती है। ठीक है, यानी तेरे ऊपर कोई असर नहीं हुआ है मेरे गुजरने से, है ना। जैसे एक होता है कि भाई मेरे घर में कोई मेहमान आ रहा है या मेरा कोई दोस्त मुझसे मिलने आ रहा है तो एक एक्साइटमेंट होती है, खुशी होती है कि भाई मेरी दोस्त आ रही है मुझसे मिलने, है ना। लेकिन तेरे अंदर कोई भी जज्बात नहीं है, तुझे कोई खुशी नहीं होती। ठीक है, अब ये इसका आखिरी शेर है। देखिए ये आखिरी शेर, ये हम इसे कह सकते हैं कि ये क्या है, मक्ता है। ठीक, लेकिन ये कताबंद भी है, यानी जब दो मिसरों में बात पूरी नहीं होती तो शायर चार मिसरों का सहारा लेता है। ठीक है, तो ये चार मिसरों का सहारा लेके एक बात को पूरा किया गया है, इसको हम कताबंद अशार कहते हैं। ठीक है, लिखते हैं, मुझे तो देखकर जोश व खरोश सौदा का, ठीक है, इसी ही फ़िक्र में ले लो ले लो निहार गुजरे हैं। ये आदमी है कि सर मारता फिरे है बसंग के मौज तंग सर हो कोहसार गुजरे हैं। ठीक है, तो क्या कहते हैं कि भाई जो सौदा के अंदर जोश और खरोश है ना, मुझे वो देखकर मतलब बहुत अच्छा लगता है और थोड़ी हैरानी भी होती है कि कैसा है कि जुनून की कैफियत में, पागलपन की कैफियत में हर जगह पे क्या कर रहा है, पत्थरों पे सर फोड़ रहा है अपना, है ना। तो मुराद ये है कि सौदा अपने जुनून इश्क के बारे में बता रहे हैं कि महबूब को बता रहे हैं कि भाई मैं ना तेरे लिए इतना ज़्यादा पागल हो चुका हूँ, है ना, और तू मेरी तरफ तवज्जो ही नहीं कर रही है। ठीक है, तो इसे आप लोग कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ यहाँ चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर अब भी कोई डाउट वगैरह हो तो आप लोग मुझे कमेंट कर लीजिएगा। ठीक है, देखिए फालतू के कमेंट से बचिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा कमेंट हो जाते हैं तो फिर मुझे रिप्लाई देने में प्रॉब्लम होती है, है ना। फिर मैं रिप्लाई देना बंद कर दूँगी अगर आप लोग बेकार के कमेंट करेंगे तो। ठीक है, काम के कमेंट कीजिए क्योंकि एग्जाम टाइम है, मैं भी आप लोग की वीडियोस बनाने के लिए बिज़ी हूँ और अगर आप लोग ऐसे कमेंट करते हैं तो फिर मुझे जवाब देना, अब देखिए ठीक है thank you और जो भी आप लोग करते हैं अच्छी बात है कमेंट करना, लेकिन थोड़ा सा ये सोच के करें ना कि एग्ज़ाम टाइम है, अगर आप फालतू के कमेंट करेंगे तो फिर मैं कमेंट लेना ही बंद कर दूँगी, है ना। चलिए आगे आ जाइए। अब देखिए यहाँ लिखा है, जो अगली है आपकी Ghazal, ये किसकी है, ज़ौक़ की है। ठीक है, लाई हयात आए क़ज़ा ले चली चले, अपनी खुशी ना आए ना अपनी खुशी चले। बहुत सिंपल सी बात है कि भाई हयात मतलब क्या होता है, ज़िंदगी। ज़िंदगी ले आई हम आ गए, क़ज़ा मतलब मौत, मौत लेके चली गई हम चले गए। ना हम अपनी खुशी आए थे इस दुनिया में, ना हम अपनी खुशी गए। यानी जब हमें इस दुनिया में पैदा किया जाता है तो भी हमसे कोई नहीं पूछता कि तुम इस दुनिया में जाना चाह रहे हो या नहीं।
और जब हम मरते हैं तो भी हमसे कोई नहीं पूछता कि भाई तुम्हारा मरने का मन कर रहा है या नहीं, है ना? तो कहते हैं कि हमारा इसमें कोई इख्तियार नहीं है, ठीक है? चलिए आ जाइए, ये देखिए तशरीहें लिखी हुई है, आप लोग चाहें तो लिखे हुए को पढ़ सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, दो तीन बार सुन सकते हैं, ठीक है। लेकिन क्या है कि जो मैं आपको बता रही हूँ ना, सुनी हुई चीज़ थोड़ी देर तक याद रह जाती है, इसलिए मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ, ठीक। आगे लिखते हैं, बेहतर तो है यही कि ना दुनिया से दिल लगे, पर क्या करें जो काम ना बेदिल लगी से चले। यानी देखिए ना हम अपनी खुशी आए हैं, ना हम अपनी खुशी जा सकते हैं, है ना। बहुत मुख्तसर सा वक्फ़ा है दुनिया में, लेकिन क्या करें, हम दुनिया में आके इतने ज़्यादा मशगूल हो जाते हैं दुनिया की चीज़ों के साथ, उनके साथ दिल लगा बैठते हैं, है ना, कि जब हम मरते हैं तो मरते वक्त तकलीफ़ होती है, है ना। मौत का हमें डर लगने लगता है कि यार हम मर जाएंगे, ठीक है। तो वही कहते हैं कि इतना छोटा सा वक्फ़ा अल्लाह पाक ने दिया है, इससे बेहतर तो यही है कि हम दिल ना लगाएं दुनियावी किसी भी चीज़ से। लेकिन ऐसा हो सकता है कि हम दुनिया में रहें और दुनिया की किसी चीज़ से हमारा दिल ना लगे, है ना। हमें पढ़ाई भी करनी है, हमें पैसा भी चाहिए, हमें घर भी बनाना है, हमें कामयाब भी होना है, एक सक्सेसफुल पर्सन बनना है लाइफ में, है ना। लेकिन क्या है, बनने के बाद हम मर जाएंगे और सब कुछ यहीं का यहीं धरा रह जाएगा, हम तो खाली हाथ जाएंगे अल्लाह पाक पास। समझ में आ रही है? तो उसी चीज़ को कहते हैं कि भाई इंसानों के लिए बेहतर है कि वो दुनियावी चीज़ों से दिल ना लगाए, लेकिन क्या करें, बिना दिल लगाए काम भी तो नहीं चलता है, ठीक है। आगे लिखते हैं, कम होंगे इस बिसात पे हम जैसे बदकुमार, जो चाल हम चले सो निहायती बुरी चले। यानी हम जैसे लोग इस दुनिया में होंगे ही नहीं। क्यों नहीं होंगे? क्योंकि हमने जो भी चालें चली है ना, चाल चलना इन the sense कि हमने कोई भी पैटर्न को फॉलो किया, कोई भी चीज़ को अपनाने की कोशिश की, किसी भी रास्ते पर चलने की कोशिश की, हमेशा गलत ही चले, यानी हमेशा नाकामयाबी को ही फेस करना पड़ा है, ठीक है। तो हमारे जैसा बदनसीब या हम कह सकते हैं बेकार इंसान इस दुनिया में कोई दूसरा होगा ही नहीं, है ना। ज़ौक़ किसको कह रहे हैं? अपने आप को कह रहे हैं, ठीक है। आगे आ जाइए। हो उम्र खिज़्र भी तो कहेंगे बेवक्त मर्ग, हम क्या रहे यहाँ, अभी आए अभी चले। कहते हैं अगर हज़रत खिज़्र अलैहिस्सलाम की उम्र भी हमें अल्लाह पाक दे दे कि जाओ अच्छा तुम जी लो, जब तक दुनिया ख़त्म नहीं होती तब तक तुम इस दुनिया में रहो, है ना। लेकिन जिस दिन क़यामत आएगी और अल्लाह पाक हमें अपने पास वापस बुलाएंगे, तब भी हमारा यही जवाब होगा कि क्या रहे दुनिया में, अभी आए थे अभी जा रहे हैं, है ना। तो कहने का मतलब ये है कि इंसान किसी चीज़ में भी खुश नहीं रहता, किसी चीज़ में भी उसे सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता है, उसी चीज़ को यहाँ उन्होंने दिखाई है। अच्छा, एक चीज़ याद रखिएगा, मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ, जब भी किसी पुराने वाक़ये का जिक्र आता है तो उसमें कौन सा कौन सी सनद इस्तेमाल की जाती है? तलमी। तो यहाँ पे कौन सी सनद का इस्तेमाल हुआ है? तलमी का, ठीक है। और जो पहला वाला है ना, लाई हयात आया कज़ा ले चली चले, उसमें सनत तज़ाद है, क्योंकि हयात और कज़ा दोनों अपोजिट वर्ड्स हैं। अगर शेर में अपोजिट वर्ड आते हैं तो वो सनत तज़ाद कहलाती है, ठीक है।
अगला देखिए शेर कहते हैं, नाजा ना हो खर्द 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 पे जो होना है हो वही, दानिश तेरी ना कुछ मेरी दानिशवरी चले। यानी कि अपनी जो दानिशमंदी है ना, दानिशमंदी क्या अक्लमंदी, पढ़े लिखे होना, है ना, उस पर तुम्हें गुरूर करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो चलता है वो सिर्फ अल्लाह पाक का हुक्म चलता है, ठीक है, ना तुम्हारी दानिशवरी चलेगी ना मेरी, ठीक है। तो अपने अकल पे, अपने जहन पे बहुत ज़्यादा गुरूर करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आगे लिखते हैं, दुनिया ने किसका राह फ़ना में दिया है साथ, तुम भी चले चलो यूं ही जब तक चले चली, है ना। क्या मतलब है कि ये राह फ़ना, ये दुनिया है ना, ये दुनिया कैसी है, राह फ़ना है, यानी ये दुनिया फ़ना होने की राह पर जा रही है, है ना। मैं जैसे जैसे बड़ी हो रही हूँ, मैं वैसे वैसे मौत के करीब आ रही हूँ, है ना। आप सब भी जैसे जैसे बड़े हो रहे हैं वैसे वैसे मौत के करीब आ रहे हैं, यानी हम सब फ़ना हो जाएंगे। कोई भी इस दुनिया में परमानेंटली रहने नहीं आया है, अल्लाह पाक पास सबको वापस जाना है, है ना। तो कहते हैं ये दुनिया एक सिलसिला है और जो चल रहा है, ठीक है, और आप भी उसी पे चल रहे हैं, मैं भी उसी पे चल रही हूँ, हमारे पेरेंट्स भी उसी पे चल रहे थे, हमारे ग्रैंड पेरेंट्स भी उसी पे चल रहे थे, है ना। आने वाली जो जनरेशन होगी वो भी उसी पे ही चलेगी। कहने का मतलब ये कि ये एक सिलसिला है जिसके तहत हम सब चल रहे हैं, है ना, किसी को इसके अलावा कोई इख्तियार नहीं है। आगे आ जाते हैं, जाते हवाए शौक़ में है इस चमन से ज़ौक़, अपनी बला से बाद सबा अब कभी चले, है ना। अब क्या है कि मतलब अब हम तो जा रहे हैं, हम्म? अब बाद सबा यानी हवा चले ना चले, है ना, या कैसी भी हो, अब हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। गर्ज़ ये कि अब हम जा रही है, क्या ये मत, मक्ते का शेर है, मक्ते का शेर, इसमें शायर ने अपना तखल्लुस इस्तेमाल किया है, है ना। और ये बताना चाह रहे हैं कि भाई देखो अब हम तो जा रहे हैं, ठीक, अब चले ना चले, कुछ हो ना हो, I don't care, okay. चलिए आगे आ जाते हैं। ये Ghazal हो गई कंप्लीट। अब आ जाते हैं, अब आपकी जो तीसरी Ghazal है ये शाद अज़ीमाबादी साहब की है। टोटल आपकी छः गज़लें हैं, ठीक है। शाद अज़ीमाबादी साहब की ये Ghazal है। तो देखिए ये इसके अशार देख लेते हैं अब हम लोग। ढूंढोगे अगर मुल्कों मुल्कों मिलने के नहीं नायाब हैं हम, ताबीर है जिसकी हसरत व गम, ए हम नफ्सों वो ख्वाब हैं हम, ठीक है। इसमें क्या कहना चाह रहे हैं शायर साहब? शायर साहब कह रहे हैं कि हम नायाब हैं, हमें तुम मुल्क दुनिया कहीं भी ढूंढ लो, हम तुम्हें मिलने वाले नहीं हैं, हमारे जैसा शख्स इस दुनिया में तुम्हें दूसरा नहीं मिलेगा, है ना। जाहिर सी बात है बेटा, सबकी अपनी अपनी सीरत होती है, सबकी अपनी अपनी सूरत होती है, अखलाक होता है, है ना। तो एक जैसा इंसान तो हो ही नहीं सकता, बिल्कुल कॉपी डिट्टो के अखलाक भी वैसे ही हो, सीरत सूरत सब कुछ वैसी हो, ऐसा पॉसिबल है ही नहीं, है ना। नाइनटीन ट्वेंटी हर किसी में उन्नीस बीस का फ़र्क ज़रूर मिलेगा आपको, कहीं कुछ ज़्यादा होगा तो कहीं कुछ कम होगा, ठीक है। तो यहाँ पे शायर अपने बारे में बताते हैं कि हम एक ऐसे ख्वाब हैं जो जिसकी ताबीर क्या निकलने वाली है, कहीं पे खुशी कहीं पे गम, ठीक है, कहीं पे हसरत चाह, कहीं पे गम, कहीं पे तकलीफ़, ठीक है। आगे आ जाइए, अगला शेर देखते हैं हम लोग।
ठीक है, लिखते हैं, ए शौक पता कुछ तू ही बता, अब तक ये करिश्मा कुछ ना खुला। हम में है दिल बेताब निहा, या आप दिल बेताब हैं हम। कहने का मतलब ये है कि ये अपने इश्क से, अपने जो जज्बा मोहब्बत है उससे पूछ रहे हैं कि भाई एक बात बताओ, मेरे समझ में नहीं आ रहा है कि मेरे जिस्म के अंदर एक दिल है वो धड़क रहा है या सरापा हम पूरा दिल ही बन गए हैं, है ना, हम पूरा दिल बन के धड़कने ही शुरू हो गए हैं। ये कब होता है बेटा? ये ऐसा तब होता है जब आप किसी चीज़ को ना शिद्दत से चाहें। आप चाहें कि मेरे नाइन्टी परसेंट मार्क्स आने चाहिए एनी how, है ना, उसके लिए फिर आप क्या करते हैं, आप सारी चीज़ें छोड़ देते हैं, आप दोस्ती यारी मूवी मोबाइल सब चीज़ें छोड़ देते हैं और सिर्फ पढ़ाई में लग जाते हैं, है ना। उस सिचुएशन को यहाँ दिखाने की कोशिश की गई है कि अब आपको ये लगता है कि मतलब नाइन्टी परसेंट लाना मेरा एम था या मैं खुद ही पूरा बन चुका हूँ कि मुझे नाइन्टी परसेंट अचीव करना है। आ रही है बात समझ में? उस चीज़ को यहाँ दिखाने की कोशिश की गई है, ठीक है। अच्छा हाँ, पहला शेर तो हमने, हाँ पहला शेर पढ़ लिया, मुझे लगा शायद हमने पहला शेर नहीं पढ़ा है। चलिए दूसरे शेर पे, आ, तीसरे शेर पे आ जाइए। है दिल में तड़पते जी भर कर, पर ज़ईफ़ मुश, ने मुश्किल कस दी है। हो बंद और आतिश पर हो चढ़ा सीमाब भी वो सीमाब हैं हम। ठीक है, क्या कहना चाह रहे हैं? कहना चाह रहे हैं कि मतलब हम पहले से ही बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हैं, है ना। हमारे दिल के अंदर पहले से ही एक गुबार भरा पड़ा है, ठीक। अब क्या किया गया है, हमें ना और उसी गुबार के प्याले में ढकेल दिया गया है। ये कहते हैं कि जिस तरह से एक पानी है, है ना, उबलता हुआ पानी अगर उसे बर्तन में बंद कर दिया जाए तो वो वैसे ही उबल रहा है, ठीक है। और अगर उसके नीचे आग और लगा दी जाए तो उसकी उबाल में क्या होगा, और तेज़ी आ जाएगी, है ना। उसी तरह से मेरा हाल हुआ हुआ है, ठीक है। देखिए लिखा ना, सीमाब खुद तड़पता है और उसी उसे बर्तन में रखकर अगर आग पर रख दिया जाए तो उसकी और हालत क्या हो जाती है, ख़राब हो जाती है, ठीक है। इसी चीज़ को यहाँ उन्होंने दिखाया है। मैं हैरत और हसरत का मारा खामोश खड़ा हूँ साहिल पर, दरियाए मोहब्बत कहता है आ कुछ नहीं पायाब हैं हम, ठीक है। यानी मेरे अंदर हसरत भी है और हैरत भी है, है ना, लेकिन मैं साहिल पर यानी समुद्र के किनारे क्या है, खामोश खड़ा हूँ। क्यों खड़ा हूँ? क्योंकि मेरे अंदर कहीं ना कहीं डर है, खौफ है, है ना। तो कहते हैं दरियाए मोहब्बत यानी जो मोहब्बत का दरिया, यानी एक दरिया है मोहब्बत का, उसके मैं एक किनारे खड़ा हूँ, इधर पूरा दरिया है, ठीक है। वो दरियाए मोहब्बत मुझसे कह रहा है कि आओ मेरे अंदर समा जाओ, मतलब मेरे अंदर इतना पानी नहीं है कि तुम डूबोगे, ठीक है, लेकिन फिर भी क्योंकि मेरे अंदर डर है, खौफ है, इस वजह से मैं उस तरफ नहीं जा पा रहा हूँ, यानी मेरे अंदर हिम्मत ही नहीं हो पा रही है कि मैं दरिया में उतरूँ, यानी मोहब्बत के दरिया में उतरूँ, है ना।
मैं एक किनारे पर ही खड़ा हूँ। ठीक है, आगे देखिए लिखते हैं, लाखों ही मुसाफिर चलते हैं, मंजिल पर पहुँचते हैं दो एक। ए अहले ज़माना कद्र करो, नायाब नहीं कमयाब हैं हम। आई बात समझ में? कहते हैं कि किसी मंजिल के लिए लाखों मुसाफिर चलते हैं, ठीक है, लेकिन एक ही याद ऐसा होता है जो मंजिल तक पहुँच पाता है है ना। कितने लोगों के ख्वाब होते हैं, हम डॉक्टर बनेंगे, इंजीनियर बनेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, लेकिन क्या सबके वो ख्वाब पूरे हो पाते हैं? नहीं हो पाते, है ना। अब वजह चाहे कोई भी रही हो, लेकिन एक ही याद होते हैं जो अपने ख्वाब को पूरा कर पाते हैं। उसी चीज़ को कहते हैं कि लाखों मुसाफिर चलते हैं मंजिल की तरफ, लेकिन मंजिल पर एक ही याद पहुंचता है, है ना। तो फिर अब ज़माने से कहते हैं कि ए ज़माने वालों मेरी कदर कर लो, हम नायाब नहीं कमयाब हैं। यानी नायाब चीज़ तो फिर भी कहीं ना कहीं मिल जाती है, हम कमयाब हैं, कमयाब जो मिलेगा ही नहीं आपको। ठीक है, चलिए आगे आ जाइए। अब देखें यहाँ पे ये छठा आपका जो शेर है, इसमें क्या कहते हैं, मुर्गान कफस को फूलों ने ऐ शाद ये कहला भेजा है, आ जाओ जो तुमको आना हो, ऐसे में अभी शादाब है हम, है ना। तो क्या मतलब हुआ, मुर्गान कफस, मुर्गान कफस, कफस मतलब होता है पिंजरा, और मुर्गान कहते हैं कि इसको जो परिंदे वगैरह हो गए उनको कहते हैं। ठीक है, फूलों ने ये संदेश भेजा है। क्या संदेश भेजा है, किसके थ्रू भेजा है, शाद के थ्रू भेजा है। ठीक है, क्या कहते हैं कि अगर तुमको आना है ना तो अभी आ जाओ। क्यों? क्योंकि अभी बाहर का मौसम है, अभी हम खिले हुए हैं। ठीक है, वरना फिर हम तुम्हें नहीं मिलेंगे, तो फिर तुम परेशान मत होना। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, ये एक मतलब एक सिंपल सी बात है, कोई बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की भी ज़रूरत नहीं है, ये सामने वजाहत वाले लफ्ज़ नहीं है ज़्यादा। ठीक है, अब देखिए अब हम आ जाते हैं अगली Ghazal जो आपकी फ़ानी साहब की है, दुनिया मेरी बला जाने महंगी है या सस्ती है, है ना। मौत मिले तो मुफ्त ना लूँ, हस्ती की क्या हस्ती है। क्या मतलब हुआ कि दुनिया मेरी बला जाने महंगी है या सस्ती है, मुझे नहीं मालूम कि दुनिया महंगी है या सस्ती है, लेकिन मुफ्त मिले ना, आ, मौत अगर मुझे मुफ्त में भी मिलेगी ना तो भी मैं नहीं लूँगा। क्यों? क्योंकि हस्ती की क्या हस्ती है, है ना। हर चीज़ इंसान, मतलब देखिए हमारे पास जो भी चीज़ें हैं ना वो आ, हो सकता है कभी ना ख़त्म हो, लेकिन मौत के बाद हर चीज़ ख़त्म हो जाएगी, है ना। कोई भी चीज़ हमारा, चाहे महल है, कुछ भी है, ए टू जेड सारी चीज़ें मौत के साथ ख़त्म हो जाने वाली हैं, है ना। वो हमारे साथ नहीं रहेंगी। हाँ, हमारे जो और लोग हैं उनको वो चीज़ें ज़रूर मिल जाएंगी, लेकिन हमारे साथ कोई चीज़ नहीं जाने वाली, है ना। तो उसी चीज़ को यहाँ दिखाने की कोशिश की गई है कि भाई दुनिया में हमें नहीं मालूम दुनिया महंगी है या सस्ती है, लेकिन मौत अगर फ्री में भी मिलेगी तो भी हम नहीं लेंगे। ठीक है, ठीक है, अगला शेर देखिए यहाँ आपका क्या लिखता है? आ, लिखते हैं आबादी भी देखी है वीरानी भी देखी है, ठीक है, जो उजड़े और फिर ना बसे वो दिल निराली बस्ती है। ठीक है, कहने का मतलब ये हमने आबादियाँ भी देखी, वीरानियाँ भी बहुत सारी देखी, लेकिन दिल ही एक ऐसी बस्ती है जो उजड़ने के बाद दोबारा नहीं बसती, है ना। यानी अगर किसी का दिल एक बार टूट जाए तो वो दोबारा बहुत मुश्किल से जुड़ पाता है है ना। यानी अगर आपका किसी के ऊपर से एक बार भरोसा उठ जाए तो फिर किसी दूसरे पर भी भरोसा कर पाना बहुत मुश्किल होता है। आ रही है बात समझ में? तो उसी चीज़ को यहाँ कह रहे हैं कि जो दिल है ना वो एक ऐसी बस्ती है जो अगर एक बार टूट जाए तो वो दोबारा नहीं बसती। ठीक है, आगे आ जाइए। जान सी शय बिक जाती है एक नज़र के बदले में, आगे मर्ज़ी गाहक की है। ठीक है, मतलब कहने का क्या मतलब है, जान जो एक कीमती शय है जो इंसान कभी किसी को देना नहीं चाहता, है ना। अगर कोई मुझसे कहे कि लाओ तुम अपनी जान मुझे दे दो मैं तुम्हें मार दूंगा, तो मैं क्यों कहूँगी भाई अरे क्यों, मैं क्यों दूँ अपनी जान तुम्हें? आ रही है बात समझ में? तो कहते हैं लेकिन जान से शय जो है वो एक नज़र के बदले बिक जाती है। यानी कब? जब इंसान को किसी से मोहब्बत हो जाए, है ना। उसी चीज़ को यहाँ कह रहे हैं कि फिर क्या होता है, फिर हमें अपनी परवाह नहीं रहती, है ना। हम सिर्फ क्या चाहते हैं, जो हमारा महबूब है उसकी खुशी, उसकी अच्छाई, उसका फ्यूचर, उसकी बेहतरी, उसी में ही अपना सारा वक्त ज़ाया कर देते हैं। तो कहते हैं जान जैसी शय जो है ना वो भी एक नज़र में बिक जाती है, लेकिन आगे मर्ज़ी किसकी होती है, गाहक की होती है कि उनको क्या करना है, उनको उसका दाम देना है या उसे सस्ती करके छोड़ देना है, है ना। ज़रूरी नहीं है ना कि अगर हमें किसी इंसान से आ, मतलब मोहब्बत हो जाए, उल्फत हो जाए, तो ज़रूरी नहीं है कि उसको भी हमसे हो। ठीक है, उसी चीज़ को यहाँ इन्होंने दिखाने की कोशिश की है। आगे आ जाइए। ठीक है, अगला शेर लिखते हैं, जग सूना है तेरे बगैर आँखों का क्या हाल हुआ, जब भी दुनिया बसती थी अब भी दुनिया बसती है। यानी अब क्या है, अब आपका कोई अजीज़ आपसे दूर हो गया है, ठीक है, तो उसकी जो एक कमी आपको महसूस हो रही है ना, उसको बताते हुए यहाँ पे शायर कहता है कि भाई जग सूना है तेरे बगैर, है ना, और आँखों का क्या हाल हुआ, यानी तेरी याद आ रही है, तो क्या है हम रो भी रहे हैं और नज़रें तुझे हर वक्त ढूंढ भी रही हैं। तो कहते हैं जग सूना है तेरे बगैर आँखों का क्या हाल हुआ, है ना। दुनिया लेकिन तब भी बस रही थी और दुनिया तो आज भी बस रही है, है ना। यानी दुनिया के ऊपर कोई असर नहीं है, लेकिन मुझसे पूछ कि तेरे जाने से मेरा और मेरी ज़िंदगी का और मेरी आँखों का क्या हाल हो गया है। आ रही है बात समझ में? देखिए तशरीह नीचे वजाहत के साथ दी गई है, अगर आप लोग चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे आ जाइए।
आँसू थे सो खुश्क हुए, जी है कि उमड़ आता है, दिल पे घटा सी छाती है, खुलती है ना बरसती है। यानी कहते हैं कि हम इतना रोए हैं कि रोने की वजह से जो हमारी आँखों से आँसू निकलने वाले थे ना, वो सब क्या हो गए, खुश्क हो गए, सूख गए हैं, है ना। लेकिन फिर भी दिल उमड़ आता है, यानी दिल बार बार भर आता है, तुम्हारी याद मुझे हर वक्त आने लगती है, ठीक है। दिल पे एक घटा सी छाई है, यानी एक बादल छा गए हैं, किसकी, तेरी याद के, है ना, तेरी कमी के। जो वो बादल छाए हुए हैं ना हमारे दिल पे, वो क्या है ना, वो जाते हैं ना वो बरसते हैं। यानी अब क्या है, अब रोना आ रहा है लेकिन अब हम रो नहीं पा रहे हैं, है ना। तो दिल पे एक घटा सी छा गई है, ना खुलती है ना बरसती है, ठीक है। आँसू भी सूख चुके हैं तेरे जाने से, यानी गर्ज़ ये कि भाई अब तुम वापस आ जाओ, ठीक है। आगे देखिए अगला सवाल क्या लिखते हैं। दिल का उजड़ना सहल सही, बसना सहल नहीं जालिम, बसती बसना खेल नहीं, बसते बसते बसती है। कहने का मतलब ये है कि दिल का उजाड़ देना बहुत आसान होता है, हम किसी का दिल बहुत आसानी से तोड़ देते हैं ए टू जेड किसी भी सिचुएशन में, है ना, लेकिन उसको बसाना बहुत मुश्किल होता है, है ना। आप अपनी बातों से किसी को भी एक सेकंड में हर्ट कर सकते हैं, है ना, लेकिन किसी को अपनी तरफ मुतवज्जो करना बहुत मुश्किल होता है। तो कहते हैं दिल की बस्ती बसाना कोई खेल नहीं है। बस्ती मतलब इन ऑल, ये हर चीज़ आप ले सकते हैं, कोई भी चीज़ आसानी से नहीं बनती। अगर आज आपका ये चैनल इतना बड़ा है तो ये धीरे धीरे ही तो हुआ, इसे होने में तीन चार साल जो भी लगे, आप सबकी मेहनत, आपकी मोहब्बत सब लगी है इसमें, है ना। ऐसा नहीं हुआ कि मैंने आज चैनल बनाया और कल उसमें हज़ारों में सब्सक्राइबर हो गए। आ रही है बात समझ में? तो कहने का मतलब ये है कि कोई भी सिचुएशन ना बनते बनते बनती है, लेकिन उसे तोड़ना एक सेकंड का काम होता है, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए। अब यहाँ फ़ानी साहब ने अपना देखिए तखल्लुस इस्तेमाल किया है। क्या लिखते हैं? फ़ानी जिसमें आँसू क्या दिल के लहू का काल ना था, हाय वो आँख अब पानी की दो बूंद को तरसती है। यानी कहते हैं फ़ानी यानी फ़ना होने वाला है ना, क्या जिसमें जिसमें आँसू क्या दिल के लहू का काल ना था, यानी उसमें आँसू तो आँसू, दिल का यानी खून का, खून के आँसू बहते थे। हम्म। अब वो आँसू, वो आँखें इतना रोई हैं कि रोने की वजह से सारे आँसू सूख चुके हैं, है ना। अब वो आँखें दो बूंद पानी के लिए क्या है, तरस रही हैं, उनके अंदर अब बिल्कुल भी पानी नहीं बचा है, ठीक है। तो देखिए यहाँ तक मैंने आपको सारी चीज़ें डिटेल में बता दी हैं। चौबीस मिनट की आपकी वीडियो हो चुकी है और उससे ज़्यादा ही हो चुकी है क्योंकि और नज़में वगैरह भी मैंने इसमें बता दी हैं, ठीक है। अब अगर हम बात कर लेते हैं असग़र साहब की, तो ठीक है, यहाँ पे देखिए आप इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा, यहाँ मैंने आपको तशरीह बता दी है, इसे हम थोड़ा सा और स्पीड में निकालेंगे अब।
कहते हैं, आलम रोज़गार को आसा बना दिया, जो गम हुआ उसे गम जाना बना दिया। यानी जो दुनियावी गम थे ना, उनको आसान बनाने के लिए हमने क्या कर दिया है, उनको गम जाना कर दिया है। यानी कभी भी महबूब का जो गम होता है ना, वो बुरा नहीं लगता, वो हमें खुशी दे के जाता है, ठीक है। तो कहते हैं कि जो हमारे पास आलम गम था उसको हमें गम जाना कर दिया ताकि वो हमें तकलीफ़ ना दे, ठीक है। आगे आ जाइए, देखिए यहाँ लिखते हैं, मैं कामयाब दीद भी महरूम दीद भी, जलवों के अज़दहाम ने हैरान बना दिया। यानी मैं कामयाब दीद भी हूँ, यानी दुनिया में जो चीज़ें हमें ईज़िली दिख रही हैं, जिन्हें मैं देख पा रहा हूँ, उसके लिए मैं क्या हूँ, कामयाब दीद हूँ, है ना। और जो चीज़ें मैं नहीं देख पा रहा हूँ उसके लिए क्या हूँ, महरूम दीद हूँ, है ना। और जलवों के इस अज़दहाम ने, यानी इतने ज़्यादा अल्लाह पाक ने इस दुनिया में जलवे दिए हैं, कहीं फूल तमाम तरह के, भाई एक हम नाम लेते हैं फ्लावर्स, फूल, है ना, कितने तरह के आपको फूल दिख जाते हैं। तो ये सब क्या है, ये अल्लाह की तो कुदरत है, और इसने हमें क्या कर दिया, हैरान बना दिया, सोचने पर मजबूर कर दिया है कि अल्लाह पाक कितने बड़े कारीगर हैं, ठीक है। आगे आ जाइए। यूँ मुस्कुराए जान सी कलियों में पड़ गई, यूँ लब कशा हुए कि गुलिस्तां बना दिया। वाह, क्या मतलब हुआ कि जब महबूब मुस्कुराता है, उसके होंठ खुलते हैं, है ना, तो क्या होता है कि जब वो मुस्कुराए तो कलियों में जान पड़ गई, और जब वो मुंह खोल के थोड़ा सा हंसे तो क्या हुआ, पूरा गुलिस्तान बन गया, है ना। यानी महबूब की हंसी की, उनकी मुस्कुराहट की यहाँ तारीफ़ की गई है, ठीक है। आगे आ जाइए। ए शेख, वो बसीत हकीकत है कुफ्र की, कुछ कैद रस्म ने जिसे ईमा बना दिया। अब देखिए उर्दू शायरी में शेख का बहुत अहम रोल है। शेख साहब क्या करते हैं, दूसरों को नसीहत, अपने को फजीहत करते हैं, है ना। आपसे कहेंगे नो नो शराब नहीं पीना, शराब पीना गंदी बात है, और ख़ुद साहब बैठे शराब पी रहे होंगे, है ना। तो उनसे ही कहते हैं कि भाई शेख साहब, क्योंकि शेख साहब के नज़दीक क्या है, जो उल्टी सीधी हरकतें हैं वो क्या है, वो कुफ्र हैं, है ना। और आ, किसी मज़हब के, किसी ईमान के कैद में रहना क्या है, वो अच्छी बात है, है ना। तो कहते हैं आज यहाँ उल्टा ही हो गया है, ठीक है। यहाँ पे उसको ही कह रहे हैं कि कुफ्र की जो हकीकत है वो यही है कि आज हम आज़ाद हो गए और हमने जो मज़हब है उसका पालन करना क्या कर दिया है, ख़त्म कर दिया है, ठीक है। वो शोरिश निज़ाम, निज़ाम जहाँ जिनके दम से है, जब मुख्तसर किया उन्हें इंसा बना दिया। यानी कहते हैं ये जो दुनिया में तमाम हंगामे हैं ना, इन सबको अगर मुख्तसरन देखा जाए, मुख्तसर करके छोटा करके देखा जाए, तो इसकी वजह क्या है, सिर्फ इंसान है, है ना। यानी जितने भी हंगामे हैं इस दुनिया में वो सिर्फ किसकी वजह से है, सिर्फ और सिर्फ इंसानों की वजह से है, ठीक है।
अगले शेर पे आ जाइए, यहाँ लिखते हैं, हम उस निगाह नाज को समझते थे नश्तरे, ठीक है, हम उसे क्या समझते थे? नश्तर समझते थे, ठीक है। तुमने तो मुस्कुरा के रगे जहाँ बना दिया, है ना, यानी हम तो ये सोचते थे तुम नश्तर हो, तीर का काम करोगे, हम्म, लेकिन तुमने क्या करा, तुमने मुस्कुराया, तुम जब मुस्कुराए तो क्या हुआ, मेरी रगे जाँ बन गई, यानी तुम्हारी मुस्कुराहट से क्या हो गया, मेरे ऊपर एक मुसर्रत और ये सारी चीज़ें जो है वो आ गई हैं। जो मेरे अंदर परेशानियाँ थीं, घबराहट थी, वो सब चीज़ें क्या हो गई, वो सब ख़त्म हो गई हैं, ठीक है। अब देखिए जो आपकी अगली Ghazal है ये यास यगाना चंगेज़ी साहब की है, ठीक है। तो अब देखिए इनका क्या लिखते हैं, यहाँ लिखते हैं, अदब ने दिल के तकाज़े उठाए हैं क्या क्या, होश ने शौक़ के पहलू दबाए हैं क्या क्या, है ना। तो क्या कहते हैं कि अदब की वजह से क्या क्या तमाशे उठने लगे हैं। इस शेर में शायर कहना चाहता है कि दिल और होश दोनों में क्या है, दोनों ने इंसान को बहका दिया है, है ना, और दोनों क्या करते हैं, इंसान को गुनाह की तरफ ले जाते हैं, है ना। तो मतलब ये कि देखिए जब इंसान का शौ ये शौक़ ही तो होता है जो हम गलत काम करने लगते हैं, है ना। और भाई आ, कोई इंसान अगर स्मोकिंग कर रहा है तो कोई वो दवा तो नहीं है, वो उसका शौक़ ही तो है जो वो स्मोकिंग कर रहा है। आ रही है बात समझ में? तो यहाँ कहते हैं अदब ने दिल के तकाजे उठाए हैं क्या क्या, हौस ने शौक़ के पहलू दबाए हैं क्या क्या, ठीक है। यानी हौस ने क्या कर दिया है, शौक़ के पहलुओं को उजागर कर दिया है, सामने कर दिया है, जिससे कहीं ना कहीं हम जो है बेअदबी की तरफ जा रहे हैं, ठीक है। इसी फरेब के मार फरेब ने मारा कि कल है कितनी दूर, इस आज कल में बस दिन गवाए हैं क्या क्या। सिंपल सी बात है कि हमें ना एक धोखा मिला। क्या धोखा मिला कि आ, कल कितनी दूर है, यानी मतलब हमारे पास बहुत टाइम है, जो कल एग्ज़ाम्स आने वाले हैं उनके लिए बहुत टाइम है हमारे पास, है ना। लेकिन इसी धोखे ने क्या करा है, हमारे वक्त को ज़ाया कर दिया। अब आप लोग क्या करते हैं, आप सोचते हैं कल पढ़ लेंगे, कल पढ़ लेंगे, कल पढ़ लेंगे, और फाइनली बोर्ड के एग्ज़ाम का दिन आ गया है और अभी तक आप लोग को ये लगता है कि मैम कोई वीडियो दे दीजिए, है ना। कल तो मुझे हैरत हुई, एक बच्चे ने कमेंट ये किया कि मैम काश ऐसा होता कि यूट्यूब में ना एग्ज़ाम के दिन टू एक्स की बजाय फोर एक्स तक कहानी पहुंच जाती। अब बताइए अगर यूट्यूब टू एक्स की बजाय फोर एक्स भी कर देगा तो आपको क्या कोई बात समझ में आएगी, है ना। ये उन्हीं बच्चों का मैसेज हो सकता है जिन बच्चों ने पढ़ाई नहीं की होगी सारे साल, तभी वो मारे खरीदे फिर रहे हैं, सोच रहे हैं कहीं कहीं से डोरेमोन का गैजेट मिल जाए और मैं जल्दी से बुक पे रखूं और पूरा ब्रेड खा जाऊं ताकि मुझे सब कुछ मेमोराइज्ड हो जाए, है ना। वो हाल है यहाँ पे, ठीक है। अब अगला सवाल देखिए, यहाँ अगले में अगले शेर में कहते हैं, किसी के रूप में तुम भी तो अपने दर्शन दो, जहाँ में शाह गुदगुदा रंग लाए हैं क्या क्या। सिंपल सी बात है, मतलब अल्लाह पाक से कह रहे हैं कि भाई हम तुम्हारे लिए मुंतज़िर हैं, है ना, कि तुम भी किसी रूप में मुझे दर्शन दे दो ताकि मैं भी तुम्हें देख सकूं। लेकिन कहते हैं ना अल्लाह पाक हर शय में मौजूद है, बस हमें क्या है, देखने की निगाह चाहिए, ठीक है, उस चीज़ को यहाँ दिखाया गया है। आगे देखिए लिखते हैं, पहाड़ काटने वाले ज़मीन से हार गए, इसी ज़मीन में दरिया समाए हैं क्या क्या, है ना। यानी जो लोग पहाड़ काट रहे हैं वो क्या है, वो इस दुनिया इस ज़मीन से हार गए हैं। क्यों? क्योंकि इसके अंदर ही क्या क्या दरियाए समाए गए हैं, है ना। यानी कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि अगर कोई इंसान ठान लेना कि हमें जीतना है तो वो जीत के जाएगा, फिर उसके नज़रों में पहाड़ और दरिया कोई भी चीज़ माने नहीं रखती, ठीक है। आगे देखिए यहाँ लिखा है, बुलंद हो तो खुले तुझ पे राज पस्ती का, बड़े बड़ों के कदम डगमगाए हैं क्या क्या। यानी कहते हैं अगर तुम बुलंद हो गए, बुलंद होने का मतलब ये नहीं है कि तुम लंबे हो जाओ, बुलंद होने का मतलब ये होता है कि तुम अपने ख़यालात को बुलंद करो, है ना, यानी तालीम हासिल करो, जूझो, किताबों को पढ़ो, नॉलेज को गेन करो। उस वक्त तुम्हारे ऊपर जो पस्ती के राज है ना वो सब चीज़ें खुल जाएंगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि देखिए इंसान जो है ना वो एक हद तक पढ़ते हैं, उसके बाद वो कहीं ना कहीं डगमगा जाता है। तो कहते हैं बड़े बड़ों के कदम डगमगा गए हैं, लेकिन तुम पढ़ो, नज़र डालो, तब तुम्हें सारी जो भी राज है, जो भी चीज़ें अल्लाह पाक की हैं वो सब तुम्हारे ऊपर रोशन हो जाएंगी, ठीक है। आगे लिखते हैं, खुशी में अपने कदम चूम लो तो ज़ेबा है, वो लग़ज़िशों पे मेरी मुस्कुराए हैं क्या क्या, ठीक है। यानी कहते हैं कि शायद यहाँ पे अपने महबूब की महबूब जो उसकी लग़ज़िशों पर नाराज़ होने की बजाय मुस्कुराने लगा है, उसके लिए क्या करें, मुस्कुराहट देखकर मेरा जी चाहता है कि उसकी क्या कर लूँ, कदम चूम लूँ, ठीक है। सिंपल सी बात है। आगे आ जाइए, लिखा है, खुदा ही जाने यगाना मैं कौन हूँ क्या हूँ, खुद अपनी ज़ात पे शक दिल में आते आए हैं क्या क्या। यानी कि सिंपल सी बात है कि भाई यगाना मुझे नहीं मालूम कि अल्लाह ही जाने कि मैं कौन हूँ, किस तरह का बंदा हूँ, है ना। अपनी ही ज़ात पर हमें शक आने लगता है, यानी कभी कभार हम लोग को ख़ुद ही इस चीज़ का एहसास होने लगता है कि सचमुच हम अल्लाह पाक के नेक बंदे हैं भी या नहीं, है ना। इतनी गलतियाँ, इतने गुनाह, इतने झूठ फरेब हम करते रहते हैं, उल्टी सीधी हरकतें हम लोग करते रहते हैं, मारना पीटना, लड़ाई लड़ना, दूसरों का दिल दुखाना, तो क्या सचमुच हम अल्लाह पाक के नेक बंदे हैं? जिस तरह का अल्लाह पाक हमें चाह रहे थे क्या हम उस तरह के बंदे हैं, है ना। तो उसी चीज़ को कहते हैं कि मेरे दिमाग में भी क्या आ रहा है, शक आ रहा है अपने आप को लेकर, ठीक है। तो यार यास यगाना चंगेज़ी तक की कहानी आपकी हो गई कंप्लीट। अब हम लोग चलते हैं किस तरफ, रुबाई की तरफ।
देखिए, अब यहाँ पे थोड़ा सा रुबाई के बारे में जान लीजिए। रुबाई में क्या होता है, चार मिसरे होते हैं, पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हम काफ़िया होता है। इसमें तीसरा मिसरा हम काफ़िया नहीं होता है, ठीक है। तो ये किसके बारे में हो गया, रुबाई के बारे में हो गया। अब हम अगर आगे आ जाते हैं तो थोड़ा सा अनीस के बारे में भी देख लीजिए, ठीक है, कि अमीस जो अनीस हैं उनका क्या नाम है, कब कहाँ पैदा हुए, ठीक है, कब उनकी वफ़ात हुई। तो फैज़ाबाद में पैदा हुए थे और लखनऊ में उनकी वफ़ात हुई थी, ठीक है। इसके बाद यहाँ देखिए पूरी सारी बातें लिखी हुई हैं, आप लोग पढ़ना चाहें तो यहाँ थोड़ा सा पढ़ सकते हैं। वैसे अनीस के बारे में आना इतना ज़रूरी नहीं है, लेकिन क्योंकि रुबाई के बारे में आपसे पूछा जाता है तो इसलिए अब हम लोग पढ़ लेते हैं कि इनकी दो रुबाइयाँ शामिल हैं, ठीक है। तो पहली रुबाई का अगर हम मरकज़ी ख़याल देखें तो लिखते हैं, अनीस ने इस रुबाई में जो मुज़ाहिर कुदरत है, यानी अल्लाह पाक ने जो जो चीज़ें बनाई हैं उनकी तरफ इशारा करते हुए अल्लाह पाक की अज़मत का इजहार किया है, ठीक है, कि अल्लाह पाक ने इस कायनात में किस तरह से हर चीज़ को बनाया है और हर तरफ अल्लाह पाक के जलवे बिखरे हुए हैं, ठीक है। ये था रुबाई का मरकज़ी ख़याल। यहाँ रुबाई का ख़ुलासा भी आप देख सकते हैं, उसमें भी यही बात है, ठीक है। अब ये रुबाई के आपके अशार हैं और इसके बाद अगर हम तशरीह की बात करें तो देखिए आपको पता है जब भी आपको तशरीह आती है तो पहले आपको सियाक़ व सबाक़ लिखना होता है, जिसका मतलब होता है कि ये जो तशरीह जो ऊपर अशार हैं ये कहाँ से लिए गए हैं और इसको किसने लिखा है, ठीक है। इसके बाद आपको तशरीह करनी होती है। तशरीह में फिर वही वाली सारी बातें आपको लिखनी होती है जो अभी मैंने आपको बता दी, है ना। तो यहाँ पे यही वाली बात है कि भाई अनीस साहब ये कहते हैं कि अल्लाह पाक ने किस तरह से इस दुनिया को सजाया है, कहीं चमन है तो कहीं सहरा है, कहीं पहाड़ है तो कहीं जंगल हैं, है ना, कहीं पानी है तो कहीं रेत है, सारी चीज़ें अल्लाह पाक ने बनाई हैं, ठीक है। इसके बाद अगर हम चलते हैं उनकी दूसरी रुबाई की तरफ, क्योंकि अनीस की दो रुबाइयाँ शामिल हैं, ठीक है। दूसरी रुबाई में अनीस ये बात बताना चाह रहे हैं कि अल्लाह पाक दुनिया में जिसको इज़्ज़त और मर्तबा दे देते हैं ना, वो इंसान ख़ुद ही बहुत अच्छा हो जाता है, है ना। उसके अंदर आजिज़ी ख़ुद ब खुद आ जाती है, है ना, उसके अंदर तकब्बुर नहीं बचता। उसी चीज़ को यहाँ इन्होंने बताया है, ठीक, कि देखिए यहाँ लिखते हैं। अच्छा, और जो एक पढ़ा लिखा एक समझदार इंसान होगा ना, एक ओहदे पे बैठा हुआ इंसान होगा, वो कभी भी दूसरों को ज़लील या हकीर दिखाने की कोशिश नहीं करेगा। लेकिन एक इंसान जो थोड़ा कमतर है वो हमेशा दूसरों को ज़लील दिखाने की कोशिश करेगा। इसी चीज़ को यहाँ उन्होंने बताया है, ठीक है। तो मरकज़ी ख़याल या khulasa आप यहाँ देख सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें तशरीह की तो यहाँ से आप ये देखिए तशरीह भी देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं। तो अब आपकी जो दूसरे हैं वो त्रिलोक चंद महरूम साहब हैं, तो इनके बारे में थोड़ा सा अगर आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज़ पेपर में इनके बारे में नहीं पूछा जाएगा। अब अगर हम इनकी रुबाई की बात करें तो इनकी रुबाई भी दो हैं, ठीक है। पहली रुबाई का अगर हम मरकज़ी ख़याल कहें तो यहाँ लिखते हैं कि इन्होंने भी अल्लाह पाक की ही बात की है कि अल्लाह पाक ने जो हमें नेमतें दी हैं ना, उससे हमें क्या करना चाहिए, फ़ैज़ हासिल करना चाहिए, है ना। यानी अल्लाह पाक अगर हमें कोई सहूलियत देता है तो हमें क्या करना है, उसका फ़ायदा उठाना है, उसको ज़ाया नहीं होने देना है, ठीक है। उस चीज़ को यहाँ इन्होंने बताया है।
अब रुबाई ये आपका खुलासा भी हो गया। अगर हम इसके बात करें तो ये रही इसकी तशरीह, है ना। तो इसकी तशरीह में भी यही वाली बात उन्होंने बताई है कि अल्लाह पाक ने जो हमें नेमतें दी हैं हमें उनसे फैज़याब होना चाहिए, है ना। जो भी अल्लाह पाक ने जिस हाल में हमें रखा है उसमें हम अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, है ना। अगर हम दूसरों से कंपैरिजन करते हैं तो जो हमें मिला है ना हम उसका भी मज़ा नहीं ले पाते हैं, ठीक है। उस चीज़ को यहाँ इन्होंने बताने की कोशिश की है। अगर हम दूसरी रुबाई की बात करें तो देखिए यहाँ पे इनकी दूसरी रुबाई है जिसका मरकज़ी ख़याल देखें तो लिखते हैं, इस रुबाई में बाहमी मेल जोल और अमन के साथ ज़िंदगी गुजारने का पैगाम दिया गया है कि हमें आपस में मिलजुल के रहना चाहिए। लड़ाई झगड़ा दंगे फसाद ये सारी चीज़ें या चुगली या एक दूसरे से जलना हसद करना ये सब काम हमें नहीं करना चाहिए, ठीक है। यही देखिए रुबाई के खुलासे में भी कहते हैं कि अच्छा और मजहबी और नेक इंसान वही है जो सच बोले, अच्छे काम करे, है ना, किसी से गुस्सा ना करे, है ना। देखिए यहाँ देखिए फसादात को बढ़ावा ना दे, ठीक है। तो इस चीज़ को यहाँ इन्होंने बताया है। अगर हम इसके खुलासे की बात करें, इसकी तशरीह की बात करें तो देखिए यहाँ तशरीह भी आप देख पा रहे हैं, उसमें भी इन्होंने इसी चीज़ को बताने की कोशिश की है कि हमें मिलजुल के रहना चाहिए, सुलह करनी चाहिए, है ना। भाई देखिए अगर हम दो लोग आपस में लड़ते हैं तो फाइनली ऐसा तो नहीं है कि हम उन्हें मार काट डालते हैं, है ना। बात तो सुलह पे ही आके ख़त्म होती है, तो पहले ही सुलह कर ली जाए, लड़ाई लड़ने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो उसी चीज़ को यहाँ इन्होंने बताने की कोशिश की है। उम्मीद करती हूँ ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। चलिए तो अभी तक हमने दो वीडियो आपके लिए अपलोड कर दी है, ये आपकी तीसरी वीडियो थी। इसमें हमने जितनी गज़लें, नज़में और रुबाई वगैरह थी उनकी खुलासा और तशरीह वगैरह हमने देखी, ठीक है। अब एक लास्ट वीडियो आपके लिए अपलोड की जाएगी, अभी रात में ही कर दूँगी मैं इंशाल्लाह। उसमें मैं आपको इंपॉर्टेंट शोरा और अदबा बता दूंगी जिनको आपको पढ़ना होगा एग्जाम के पर्पज़ से, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.